हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे एक्सटेंशन एजुकेशन home science का टॉपिक कम्युनिकेशन। तो आप वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक कम्युनिकेशन। संचार का अर्थ क्या है? मीनिंग ऑफ कम्युनिकेशन। संचार को अंग्रेजी भाषा में कम्युनिकेशन कहा जाता है। कम्युनिकेशन शब्द लैटिन भाषा के कम्युनियस से बना है, जिसका अर्थ होता है to make common, to share, to import, to transmit. अतः संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को पारस्परिकता के आधार पर भावनाओं, विचारों का आदान प्रदान करता है। यह एक दोहराव दोहरा प्रभाव है जिसमें एक ओर संप्रेषक होता है, सेंडर होता है एवं उसका संदेश होता है, तथा दूसरी ओर प्राप्तकर्ता और उसकी अनुक्रिया या रिस्पॉन्स होता है। इस प्रकार ज्ञान की बातों, भावनाओं, विचारों और सूचनाओं के आपस में या आदान प्रदान की क्रिया को ही हम संचार कहते हैं। संचार के प्रमुख तत्व कौन-कौन से होते हैं? संचार में पहला जो है सेंडर होता है, दूसरा सेंडर जो कि मैसेज को भेजता है। मैसेज जो मैसेज रिटर्न में होता है वो मैसेज कहलाता है। फिर संदेश का उपचार होता है, फिर संचार माध्यम होता है, फिर प्राप्तकर्ता या श्रोतागण होता है, फिर लास्ट का होता है श्रोताओं की अनुक्रिया तथा उन पर प्रभाव, कि जो भी मैसेज हम उनको दे रहे हैं उसका उन पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है, ये लास्ट में होता है। और जिस माध्यम से हम संदेश को देते हैं वो आपका संदेश का जो है माध्यम कहलाता है। और संदेश का पहले इनकोडिंग होती है, फिर डीकोडिंग होती है, उसके माध्यम से ही संचार जो है आगे ऑडियंस तक जो है पहुंचता है। फिर ऑडियंस उस मैसेज का रिस्पॉन्स करती है कि वह उसे अपनाएगी या नहीं अपनाएगी। सबसे पहले समझते हैं कि संप्रेषक क्या होता है या प्रसारकर्ता क्या होता है। दोनों का अर्थ एक ही है। एक अच्छे संप्रेषण हेतु सभी तत्वों की प्रकृति को जानना आवश्यक है, जिससे इसकी समुचित व्यवस्था करके अपने उद्देश्यों की पूर्ति कर सकें। सेकंड होता है कि संदेश होता है या तकनीकी ज्ञान। प्राप्तकर्ता को आवश्यकताओं पर आधारित सामयिक स्पष्ट संचार माध्यमों के अनुरूप तथा प्रबंध के योग्य हो। जो भी संदेश हो उसके अंदर ये सारे गुण होने चाहिए। फिर क्या होता है संदेश का उपचार। संदेश इस प्रकार उपचारित हो जिससे प्राप्तकर्ता के लिए वास्तविक, विश्वसनीय व उपयुक्त एवं समझने योग्य हो सके। जो भी हम मैसेज दे रहे हैं ऑडियंस को वो वास्तविक हो और वो उस पर विश्वास कर सके और उसके लिए वो समझने योग्य भी हो। फोर्थ है संचार का माध्यम। जो भी संचार का माध्यम हम यूज़ करें वो सरल हो, वो कम कीमत पर प्राप्त हो तथा सरलतापूर्वक श्रोताओं तक पहुंच सके। प्राप्तकर्ता कौन होते हैं? जैसे किसान है, सक्रिय, उन्मुख और भौतिक एवं मानसिक रूप से क्रियाशील हो।
फिर है प्राप्तकर्ता पर प्रभाव, या या इस पर डिपेंड करता है कि वो याद रखना या उसका भूलना या उसे सही लगना वो बात या उसे गलत लगना या मानसिक कुशलता या भौतिक कुशलता या समझदारी या ज्ञान या स्वीकृत या अस्वीकृत। जो भी हम ऑडियंस को मैसेज देते हैं ये सब वो कुछ भी इसमें से जो भी उसका निर्णय होगा वो उससे ले सकता है, चाहे वो उस जो है जो भी मैसेज उसे सही समझे या गलत समझे या उसे स्वीकृत करे या अस्वीकृत करे या याद रखे या भूल जाए, ये ऑडियंस पर डिपेंड करता है कि जो भी मैसेज हम उसे दे रहे हैं वो उसे किस प्रकार से अपने अंदर रख रहा है। अब है सेंडर। सेंडर किसे कहते हैं? वह व्यक्ति होता है जिससे संचार की प्रक्रिया आरंभ होती है। वह व्यक्ति कोई भी बोलने वाला हो सकता है, लिखने वाला हो सकता है या वीडियो शिक्षक अथवा अन्य प्रबंधक आदि भी हो सकते हैं। उन्हें ही हम सेंडर कहते हैं, जो कि सूचना को देता है। नेक्स्ट है मैसेज क्या होता है? शिक्षा साधन विहीन प्रणाली नहीं है, इसमें कोई विषय अथवा विषय सामग्री की आवश्यकता होती है। प्रसार शिक्षा में संचार प्रक्रिया के अंतर्गत श्रोताओं को देने हेतु मुख्य रूप से विशेष सामग्री, कृषि क्षेत्र में या वैज्ञानिक तथ्यों का विवरण या सफाई का समाचार या व्यक्तिगत एवं समूहों के द्वारा किए गए निर्णयों का विवरण आदि अन्य संदेश हो जाते हैं। संदेश वह सूचना है जिसे सूचना वाहक अपने श्रोताओं को इस ढंग से पहुंचाता है कि वे इसे समझें, अपनाएं और उस पर अमल करें। संचार का माध्यम क्या होता है या चैनल ऑफ कम्युनिकेशन क्या होता है? संचार प्रक्रिया का तृतीय एवं प्रमुख तत्व जो होता है वो होता है संचार माध्यम या चैनल, या कोई वस्तु भी हो सकती है जो सूचना वाहक अपने संदेश को सूचना ग्राहक तक पहुंचाने के लिए प्रयोग करा प्रयोग जो है करता है। प्रसार शिक्षा के अंतर्गत संचार माध्यम आपका रेडियो, टीवी, टेलीफोन, किताबें, पोस्टर, बुलेटिन, मीटिंग, अखबार, प्रदर्शन आदि आते हैं। यहाँ पर विभिन्न विद्वानों ने आ, कहा है कि जब हम कम्युनिकेशन किसी से करते हैं या हम किसी से संचार करते हैं तो वो कितने चरणों से होकर गुजरता है। तो किसी ने तीन चरणों से होकर बताया है, किसी ने पाँच से बताया है, किसी ने छः से बताया है। इस तरह से बहुत सारे विद्वानों ने अपने अपने मत इसमें दिए हैं। तो इसको याद करने का जो है एक मेथड है कि आप इसे लाइन से लिख लें, नहीं तो याद करने में ये बहुत ही ज़्यादा टफ होगा। तो इसे हम आपको बताते हैं। तो एग्ज़ाम में आपसे ऐसे क्वेश्चन करता है कि जब हम किसी से कम्युनिकेशन करते हैं तो संचार के तीन तत्व बताए हैं, तो किस विद्वान ने संचार के तीन तत्व बताए हैं? तो संचार के तीन तत्व आपके अरस्तु मॉडल ने प्रस्तुत किए हैं। तो ये तीन तत्व हैं कौन कौन से अरस्तु के? उन्होंने बताया है कि कोई ना कोई स्पीकर होगा जो कि वो स्पीच देगा, फिर उस स्पीच, वो स्पीच क्या होगी, वो ऑडियंस तक पहुंचेगी। तो मतलब एक कोई वक्ता होता है जो कि भाषण को देता है, फिर कोई श्रोता होता है जो कि उस भाषण को सुनता है। तो इन्होंने बताया जो कम्युनिकेशन हम करते हैं उसके तीन चरण होते हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो ये एग्जाम में आपसे पूछता है कि किसने तीन तत्व बताए हैं। फिर नेक्स्ट है कि S M C R E model ने कितने तत्व को जो है माना है। तो इन्होंने बताया है कम्युनिकेशन में पांच तत्वों को माना है। जैसे अरस्तु ने तीन तत्व माना था कि स्पीकर होगा, स्पीच होगा, ऑडियंस होगा, वैसे इन्होंने पांच माना था। इन्होंने कहा था S M C R E model ने पांच तत्वों को माना है। उन्होंने बताया था कि कोई ना कोई स्रोत होगा और जो कि क्या करेगा, संदेश को देगा। फिर संदेश को वो किस माध्यम से देता है, चैनल, किसी ना किसी माध्यम से वो देगा। अभी हमने आपको बताया था कि आपके माध्यम में क्या-क्या आ जाएंगे, जैसे अखबार है, टीवी है, रेडियो है, ये सारी चीज़ें माध्यम है। तो वो संदेश को किस माध्यम से दे रहा है, तो माध्यम भी आपका कम्युनिकेशन के अंतर्गत आएगा। फिर, फिर वो जो माध्यम से देगा तो वो उसे रिसीव करेगा, जिसे रिसीवर कहते हैं या ऑडियंस कहते हैं, कि जो भी हमने संदेश दिया किसी चैनल के माध्यम से दिया, फिर वो उसे रिसीव करेगा। और जो रिसीव, जो रिसीवर होता है वही ऑडियंस भी होती है और प्राप्तकर्ता, कि वो उस चैनल, उस मैसेज को प्राप्त करेगा। और जब वो प्राप्त करेगा तो उसके ऊपर इसका इफेक्ट भी पड़ेगा। हो सकता है कि वो जो मैसेज आपने दिया उसे सही लगे या उसे गलत लगे या उसे स्वीकृत कर ले या अस्वीकृत कर ले। तो S M C R E model में इन्होंने पांच तत्वों को बताया है कम्युनिकेशन के अंतर्गत, जिसमें ये हैं। और फिर मैंने इसको लाइन से लिख लिया है कि पांच तत्व सेम इनके भी थे, लॉसवेल मॉडल के भी थे। तो जे, जो चीज़ इन्होंने बताई थी S M C R E model ने, वही लॉसवेल मॉडल ने भी बताई है। तो इन्होंने भी पांच तत्व बताया। ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि लॉसवेल मॉडल ने कितने तत्व बताए हैं, तो उन्होंने पांच बताया है, और जिसका नाम है S M C R E, sender, message, channel, receiver और इफेक्ट है। फिर आता है आपका रणजीत सिंह मॉडल। तो इन्होंने कितना बताया है, इन्होंने छः तत्व बताए हैं। अभी आपका पाँच था, पहले तीन था, फिर पाँच हुआ S M C R E, फिर लॉसवेल का भी पाँच ही था, अब आता है आपका छः तत्व। इन्होंने क्या बताया, S M E C D F. तो आप इसे ऐसे याद कर सकते हैं कि इसमें क्या करना है आपको कि सोर्स तो उसमें भी था आपका, इसके पहले वाले में देखिए यहाँ पे सोर्स था, फिर मैसेज भी आपका था ऊपर और चैनल भी था आपका ऊपर। फिर यहाँ पर जो इन्हों-, इन्होंने रखा है फीडबैक, तो ये जो इफेक्ट हो रहा है वही यहाँ पर इन्होंने फीडबैक कर लिया है। तो आपको बस ये याद रखना है कि हम जब सेंडर ऊपर भी था, एस एम ऊपर था, फिर सी, ये तीनों आपके ऊपर थे। तो आपको बस याद रखना है कि चैनल के आगे जो चैनल वर्ड है, यहाँ पे देखिए ये देखिए, ये जो चैनल था इसी के आगे हमें यहाँ पर इनकोडिंग लिख देना है और यहाँ पर डीकोडिंग, जो कि चैनल के पहले मैस जो मैसेज होगा उसकी इनकोडिंग होगी और फिर इसी चैनल के बाद आपको यहाँ पे डीकोडिंग, यहाँ पे डीकोडिंग हो जाएगी, यहाँ इनकोडिंग हो जाएगी। तो बस आपका ये वाला रणजीत वाला बन जाएगा। ये देखिए यहाँ पर आपका चैनल के पहले आपको इनकोडिंग लगा देनी है, फिर चैनल के बाद आपको डीकोडिंग लगा देनी है। और यहाँ पर जो इफेक्ट था, जो प्रभाव था, उसी को फीडबैक कह रहे हैं यहाँ पर। तो आपको ये ईजिली लर्न हो जाएगा। ऐसे आपको कन्फ्यूज़न होती है कि इसे कैसे लर्न करें। तो सोर्सेज है, मैसेज है, इनकोडिंग चैनल के पहले हम इनकोडिंग डिकोडिंग लगा रहे हैं और इन्होंने छः तत्व बताए थे कम्युनिकेशन के। उसके बाद आता है बर्लो मॉडल। तो बर्लो मॉडल ने भी छः तत्व बताए हैं, इनको भी याद करना बहुत ही ईजी है। इसमें क्या था, आपको चैनल के पहले इनकोडिंग और डिकोडिंग लगाना था, यहाँ पर मैसेज और चैनल दोनों के पहले आपको लगा देना है। यहाँ पे दो वर्ड आपको पकड़ना है, मैसेज और चैनल, उसको सर्कल करना है, फिर यहाँ पर आपको इनकोडिंग और डिकोडिंग लगा देना है। और रिसीवर आपका S M C R E वाले में आपका रिसीवर था। रिसीवर ये जो रिसीव करता है या फीडबैक देता है, सब एक ही है। तो आप इसे ईजिली इस तरह लर्न कर सकते हैं। Sources, encoder, message, channel, decoding, receiver. आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे कि आपको ये ईजिली लर्न हो जाए। यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि इनकोडर होता क्या है। संहिता कारक स्रोतों के उद्देश्य को प्रकट करने के उद्देश्य से स्रोत के विचार को लेकर उसको संकेतिक प्रणाली में ढालना, कि जो भी मैसेज होता है उनको हम लोग संकेत के माध्यम से जो है चैनल में डालना ही इनकोडिंग कहलाता है। फिर माध्यम क्या होता है, संदेश को वहन करने वाले को हम माध्यम कहते हैं। डीकोडर क्या होता है, तो यहाँ पे डिकोडर समझते हैं, संदेश को पुनर्अनुवाद करने की प्रक्रिया जिससे इस प्रकार सुना तथा निरीक्षण करना संभव हो जो प्राप्तकर्ता के लिए अर्थपूर्ण हो सके, कि जो मैसेज होता है वो उनको समझ में आए, उसको फिर से थोड़ा मॉडिफाई करना ही डिकोडर कहलाता है। रिसीवर क्या करता है, संचार का लक्ष्य व मनुष्य अथवा मनुष्यों के समूह जो प्रेषक के विपरीत छोर पर स्थित होता है वो रिसीवर कहलाता है। यहाँ पे अब इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, संचार ही मानव समाज के संचालन की प्रक्रिया को संभव बनाता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन आपका लॉयड का है। इसे याद ऐसे करेंगे कि जो मानव समाज की संचालन की प्रक्रिया को संभव बनाएगा वो लॉयल होगा, वो सच्चा इंसान होगा। जो लॉयल होगा, जो सच्चा इंसान होगा, वही मानव समाज की संचालन की प्रक्रिया को संभव बना सकता है।
सेकंड क्वेश्चन है, कम्युनिकेशन शब्द भाषा के कम्युनियस से लिया गया है, तो ये लैटिन भाषा के शब्द से लिया गया है। थर्ड क्वेश्चन है, संप्रेषण कथन, लेखन या प्रतीकों के द्वारा विचारों, तथ्यों या सूचनाओं का आदान प्रदान या उसमें भागीदारी है, या कथन किसका है? तो यह कथन जो है वो आपका अमेरिकन कॉलेज शब्दकोश का है। इसे याद ऐसे करेंगे कि भागीदारी, कि सबसे आ, सारे ही देशों से सबसे ज़्यादा भागीदारी अमेरिका की होती है, तो अमेरिका की भागीदारी सब देशों के साथ सबसे ज़्यादा होती है। फोर्थ क्वेश्चन है, संचार में अर्थ है ज्ञान, विचार, सूचनाओं और भावों का ऐसा आदान प्रदान जो व्यक्तियों के मध्य संपन्न होता है। संचार की यह परिभाषा किसकी है? ये धामा की है। इसे याद ऐसे करेंगे, धामा, तो यहाँ पर माँ है, तो माँ के द्वारा ही हम अपने भावों को ऐसा आदान प्रदान करते हैं जो व्यक्तियों के मध्य संपन्न होती है। तो सभी अपने भावों का आदान प्रदान कहाँ करते हैं? सभी व्यक्ति अपनी माँ से करते हैं। तो भावों का आदान प्रदान, हमेशा कीवर्ड ऐसा वर्ड पकड़ते हैं कि जो अदर डेफिनेशन में वो वर्ड ना आए। जैसे यहाँ पर भाव, फीलिंग्स की बात हो रही है, तो ये माँ को डेडिकेट कर रहा है। फिर यहाँ भागीदारी, भागीदारी, तो ये कम्युनिकेशन की अदर डेफिनेशन जब आप पढ़ेंगे तो कहीं पर भी आपको ये भागीदारी वर्ड एक ही डेफिनेशन में मिलेगा, ये इनके द्वारा जो कही गई है। फिर ये ये है आपका भाव, इमोशन शब्द, ये भी आपको इन्हें मिलेगा। इस तरह के जो भी कीवर्ड हम डेफिनेशन से निकालते हैं वो अदर से मैच नहीं करेंगे। तो अगर जैसे कि हमने ये वाला ले लिया ज्ञान, विचार, सूचनाओं, तो ये आपको कई जगह मिल जाएगा, लेकिन ये भाव ये आपको अदर में नहीं मिलेगा, भागीदारी है ये नहीं मिलेगा। आ, अब फाइव क्वेश्चन है, अरस्तु का संचार प्रारूप मुख्य रूप से कितने भागों में विभाजित है? तो अरस्तु का जो संचार मॉडल है वो भी मैंने आपको बताया था, तीन भागों में विभाजित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रैंक ई एक्स का संचार प्रारूप कहलाता है। तो फ्रैंक ई एक्स का संचार प्रारूप जो है वो नृत्य का प्रारूप कहलाता है। इसे याद ऐसे करेंगे कि जो नृत्य करते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ्रैंक होते हैं, उनमें साइनस नहीं होती है, तो फ्रैंक है इसलिए वो नृत्य कर रहे हैं। सेवन क्वेश्चन है, वह सभी शैक्षिक और प्रयोगात्मक कार्यक्रम जो कृषि क्षेत्र में चलाए जाते हैं संचार कहलाते हैं। इसका आंसर है कॉलमैन तथा मार्स ने कहा था। तो ये वाला ही लिख कर आता है ज़्यादातर, कॉलमैन ने कौन सी डेफिनेशन दी है। तो ये क्या है, कृषि, कृषि के क्षेत्र में जो काम करते हैं वो मैन ही होते हैं, जो आदमी होते हैं, मैन होते हैं, वो कृषि के क्षेत्र में काम करते हैं। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन है, एट क्वेश्चन है, प्रभावी संप्रेषण होना चाहिए, ये संक्षिप्त होना चाहिए, अर्थपूर्ण होना चाहिए, शिष्ट होना चाहिए, उपयुक्त ये सभी गुण इसमें होने चाहिए। नाइन क्वेश्चन है, संप्रेषण में हकलाना या दोषपूर्ण उच्चारण है, ये कैसा जो है दोष में आता है? ये आपका संप्रेषण में व्यक्तिगत बाधा के अंतर्गत आता है, हकलाना और या उच्चारण गलत करना। केनेथ ब्रूक ने संचार प्रक्रिया के कितने तत्व बताए हैं? तो इन्होंने पांच तत्व संचार के बताए हैं। S M C R E model किसने दिया है? तो ये आपका सूपे ने दिया है।
ये एग्जाम में कई बार पूछता है S M C R E model किसने प्रस्तुत किया है, तो ये सूपे ने दिया है। ये भी इंपॉर्टेंट है, किसका मॉडल फाइव का नाम से जाना जाता है, जिन्होंने संचार के पांच तत्व बताए हैं, तो वो हैं लॉसवेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संदेश होना चाहिए। संदेश हमेशा सरल होना चाहिए, प्रभावशाली होना चाहिए, व्यवहारिक होना चाहिए, उपयुक्त, ये सभी गुण होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचार माध्यम संदेशों में प्रेषक एवं ग्रहणकर्ता के मध्य भौतिक पुल के समान है या कथन किसका है? यहाँ पे भौतिक पुल की बात की गई है, ये इसका आंसर है ओपी दामा एवं ओ पी भटनागर। तो यहाँ पर ओपी दामा ही ज़्यादातर देता है, और अगर ये भी देता है तो इसका आंसर ये आपका होगा कि जो भौतिक पुल, पुल जो होता है उस पर कभी भी पी कर या ये भी है पी कर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो इंसान भटक सकता है या धम से या धड़ाम से गिर सकता है, तो पी के नहीं जाना चाहिए पुल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति नियोजक अथवा निर्णयकर्ता को शामिल किया जाता है तो उन्हें जो है लक्ष्य श्रोता के रूप में, समान श्रोता के रूप में, विशिष्ट श्रोता के रूप में या उच्च स्तरीय श्रोता के रूप में, किस रूप में करा जाता है? इसे उच्च स्तरीय श्रोता के रूप में शामिल किया जाता है। निम्न में से कौन सी प्रतिपृष्ठ की विधि है? तो मौखिक संप्रेषण भी इसके अंतर्गत आता है, लिखित संप्रेषण भी आता है, आमने सामने संप्रेषण, तो ये उपयुक्त इसका होगा। फाइव क्वेश्चन है, समाचार पत्र, सिनेमा, रेडियो आदि हैं, ये कैसे साधन में आते हैं? ये जनसंचार माध्यम के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य अर्थ में सूचना का वह तत्व जिसका कि संप्रेषण आदान प्रदान किया जाता है उसे क्या कहते हैं? जिसका हम लोग आदान प्रदान करते हैं उसे हम संदेश कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑडियंस शब्द की उत्पत्ति हुई है। ऑडियंस शब्द की उत्पत्ति जो है वो ऑडियो से हुई है, जिसका अर्थ होता है जो कहाँ से लिया गया है? लैटिन भाषा से लिया गया है ऑडियंस शब्द की उत्पत्ति। तो यहाँ पे ये चैप्टर कंप्लीट हुआ, तो आप वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.